इस तरीके से आप देखिएगा अपने लॉसेस रिकवर करना चाहते हैं तो कल रेडी रहिएगा। बहुत अच्छा चार्ट पहले से रिसर्च करके रख लिया गया है, टेलीग्राम पे पोस्ट करेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और लॉस रिकवर करिए। बहुत बड़ी अपडेट्स आ रही हैं और आपको पता है कि सारी अपडेट आपके लिए मायने नहीं रखती, लेकिन कुछ अपडेट इतनी मायने रखती हैं कि अगर आपको नहीं पता होंगी तो आपकी पोजीशन प्रॉफिट से लॉस में कब आ जाएगी आपको नहीं पता चलेगा। एक बहुत ही एग्जांपल लेता हूं कि देखिएगा, एक भाई साहब थे, देखिएगा ट्रेडर ही हैं, हमारे स्टूडेंट हैं, उनका कभी फाइव टू सिक्स लाख का प्रॉफिट चल रहा था। और जबकि आपको पता होगा कि हमारे जितने भी कोर्सेस हैं उसमें मैं बोलता रहता हूं कि सारे इंट्राडे कोर्सेस हैं, बीटीएसडी होल्डिंग कोई भी कोर्स नहीं है। तो उन्होंने देखिएगा एक रूल ब्रेक करा। मैंने उनसे हमेशा कहा है कि इंट्राडे में जो भी प्रॉफिट मिल रहा है पैसा लीजिए और तुरंत एग्जिट करिए। फाइव टू सिक्स लाख के प्रॉफिट में थे, उन्होंने सोचा कि देखिएगा थोड़ा मोमेंटम को और तेजी आ सकती है, और उन्होंने क्या करा लास्ट वीक क्या कर दिया, होल्डिंग कर ली। और होल्डिंग करने के बाद देखिएगा उनका जो प्रॉफिट था वो तो गया ही गया, और उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ क्या हुई कि उन्होंने जो सौदा काटा वो माइनस थ्री लाख में काटा। तो इसलिए कहते हैं कि जब इवेंट आपको नहीं पता, जब आपको न्यूज़ नहीं पता और आप केवल टेक्निकल के बेसिस पे स्टॉक को होल्ड कर रहे हो या फिर बैंक निफ्टी निफ्टी को होल्ड कर रहे हो, तो आप कभी भी देखिएगा प्रॉफिटेबल ट्रेडर से लॉस मेकिंग ट्रेडर भी बन सकते हो, क्योंकि सब कुछ स्ट्रैटेजी है। आप 15 मिनट को बहुत जल्दी प्रिडिक्ट कर सकते हो बशर्ते 24 घंटे के। तो आपको पता है 24 घंटे प्रिडिक्ट करने के लिए आपको टाइम चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए सालों का, और सारी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। तो इसलिए कहता हूं कि जितनी भी इंफॉर्मेशन इस चैनल पे दी जाती है उसके लिए एक लाइक तो बनता है, और चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको ये इंफॉर्मेशन कंटिन्यू नहीं मिलती रहेंगी। तो अगर आप देखेंगे तो 500 कंपनियां, पिछले हफ्ते 300 कंपनियों के रिजल्ट आए थे, उससे पहले देखिएगा 250 कंपनियों के रिजल्ट आए थे। इस हफ्ते रिकॉर्ड ब्रेकिंग रिजल्ट आने वाले, रिकॉर्ड ब्रेकिंग। और कोई भी कंपनी लाइक देखिएगा एक सेक्टर को पूरी तरीके से गिरा सकती है और सेक्टर को उठा सकती है, तो ये डिपेंड करेगा रिजल्ट तक। तो 500 कंपनियों के रिजल्ट आने हैं और आपको पता है 21 मई तक आने हैं, तो आप समझ सकते हैं पूरा फुल फ्लेज वीक रहेगा ये। और आप समझ सकते हैं कि कितना असर पड़ता है स्टॉक के रिजल्ट का, चाहे आपने रिलायंस में देखा हो, चाहे HDFC BANK में देखा हो, चाहे आईसीआईसीआई बैंक में देखा हो, चाहे किसी भी पर्टिकुलर सेक्टर के स्टॉक में देखा हो। तो ये बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि कुछ दिग्गज कंपनियों के रिजल्ट बहुत ज़्यादा मायने रखने वाले हैं। दूसरी बड़ी खबर है इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग, और आपको पता है इससे अमेरिका में भी गिरावट आएगी और इंडिया में भी। क्यों? क्योंकि आपको पता है आवश्यकता से अधिक स्लो डाउन अच्छी बात नहीं होती है। हमें इन्फ्लेशन में रहना ज़्यादा पसंद होता है बशर्ते डिफ्लेशन में या फिर रिसेशन में। तो आप देख सकते हैं with the India's retail inflation for the April easing to 4.7 परसेंट। ये कुछ ज़्यादा अच्छा डेटा आ गया। इसका मतलब है कि लोग बोरोइंग नहीं कर रहे हैं, लोग पैसा उधार पे नहीं उठा रहे हैं, लोग पैसा कर्जा नहीं ले रहे हैं, तो बैंकों के लिए बैड न्यूज़ है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बैंकों के लिए टोटली बैड न्यूज़ है। आवश्यकता से अधिक देखिएगा इन्फ्लेशन का कम होना ये शो करता है कि क्रेडिट क्रिएशन नाम की चीज़ कम होती चली जा रही है। और आपको पता है जब ये डेटा इस तरीके का आया है तो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी देखिएगा सिंगल डिजिट में था, तो वो तो पता नहीं और भी कम हो सकता है। All eyes are in the wholesale price index जो कि कल आएगा, आप देख लीजिए कल आएगा। और 15 मई को आपको पता है ये डेटा जब आएगा, ये लाइव मार्केट में भी आ जाता है दो ढाई बजे के आसपास, तो आपको पता है जैसे ही आएगा लाइव मार्केट में, और अगर ये एक आ गया, एक परसेंट आ गया या फिर माइनस में आ गया, कहीं जीरो पे आ गया, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर ये अगर ऐसा कुछ आ गया तो आप समझ लीजिए फिर ये इंडिया में भी थोड़ा सा जो ग्लोबल स्लो डाउन इफेक्ट है वो दिखने लगेगा, क्योंकि ये बिल्कुल यही शो करेगा कि प्रोड्यूसर को और होलसेलर को बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो इंडिया का annual WPI based inflation hit 29 month low, देखिएगा मार्च में ये देखिएगा ये आया था मार्च का, ये देखिएगा आपको ये देखने को मिला है। अब फोरकास्ट क्या है? फोरकास्ट है कि ये निगेटिव आ सकता है। निगेटिव का मतलब है रिस्क, निगेटिव का मतलब है बैंकों के लिए बड़ा रिस्क। और आपको पता है कि निगेटिव आ सकता है क्योंकि हमारा सीपीआई इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा कम हो चुका है कि ये जब वो बहुत छः परसेंट के आसपास था तब देखिएगा ये डेटा आया था, तब ये आया था। तो अब की बार तो ये माइनस आ सकता है। अगर ये माइनस आता है तो इसका मतलब है ये रिस्क है बैंकों के लिए और बैंक निफ्टी में गिरावट का कारण बन सकता है, क्योंकि आपको पता है कि आवश्यकता से अधिक देखिएगा महंगाई का कम होना बिल्कुल अच्छी बात नहीं माना जाता। अब दूसरा देखिएगा ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा, ये आपको पता है, मैं आपको बताता रहता हूँ इन इवेंट पे तो आपको फोकस करना ही करना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यूनाइटेड स्टेट का देखिएगा रिटेल सेल का डेटा आएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वहाँ की मंदी तेजी को बताएगा। फिर आपको पता है यहाँ पे हाउसिंग का देखिएगा डेटा आएगा, क्रूड ऑयल का, और फिर देखिएगा थर्सडे को ये डेटा आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट डेटा ये आना है इंडस्ट्रियल, और देखिएगा ग्रोथ जीडीपी का, इन्फ्लेशन का, बैलेंस ऑफ ट्रेड का। तो यानी कि सब कुछ अगला हफ्ता सबके सबको डिपेंड करेगा केवल केवल यूरो एरिया पे, यानी कि अमेरिका यूरोपियन मार्केट कैसा गिरेंगे उठेंगे यही डिसाइड करेगा कि हमारे मार्केट कैसा उठेंगे चलेंगे। तो इस डेटा के साथ भी कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी, क्योंकि सारा डेटा हर दिन इंपॉर्टेंट है, कल का भी, परसों का भी, फिर उसके बाद भी, फिर उसके बाद भी, क्योंकि सारा डेटा एक लाइन से पाँच के पाँच दिन मार्केट खुलेगा, हर दिन एक डेटा आना है जिसकी बेसिस पे रिएक्शन देखने को मिलेगा। तो अगर आपने कोई भी इंफॉर्मेशन मिस करी इन दोनों खबरों से रिलेटेड तो आपको शौक लगेगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.